जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम बात करेंगे MP Bed admission के बारे में। अगर दोस्तों आप मध्य प्रदेश से बीएड करना चाहते हैं, केवल हम बीएड की बात कर रहे हैं और वो भी सरकारी कॉलेज से। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको बीएड करना है सरकारी कॉलेज से तो सरकारी कॉलेज में एडमिशन लेने की आप सभी को पता होगा कि प्रोसेस स्टार्ट कर दी गई है, ठीक है। और जो प्रोसेस स्टार्ट की गई है ना, उसका फर्स्ट राउंड समाप्त हो गया है, सेकंड राउंड समाप्त हो गया है, अब हमारा थर्ड राउंड चल रहा है, यानी कि तीसरा राउंड चल रहा है, ठीक है। फर्स्ट राउंड के एडमिशन कंप्लीट हो गए, सेकंड के कंप्लीट हो गए, अब थर्ड राउंड हमारा चल रहा है, ठीक है। अब इसकी प्रवेश प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। फॉर्म कब से कब तक भरेंगे, एडमिशन कैसे होगा बीएड में अगर आपको सरकारी कॉलेज से करनी है तो वीडियो को पूरा देखना, मैं आपको हर इन्फॉर्मेशन बताऊंगा कि हमें एडमिशन कैसे लेना है थर्ड राउंड में, ठीक है। पूरी इन्फॉर्मेशन को समझाऊंगा, वीडियो को शेयर करना है सभी के साथ। तो यहाँ पर हम सबसे पहले टाइम टेबल को देखेंगे। तो हमने टाइम टेबल डाउनलोड कर लिया है बीएड का, ठीक है। बीएड तृतीय चरण का हमने टाइम टेबल डाउनलोड कर लिया, पाँच अगस्त से सोलह अगस्त तक यहाँ पर चलेगा, ठीक है। अब दोस्तों आप सभी को पता होगा कि हमें रजिस्ट्रेशन करना होता है, सबसे पहले चॉइस फिलिंग करनी होती है, तभी हमारा एडमिशन होगा। एक तीसरा काम करना होता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का। ये तीन काम हमें करने होते हैं सबसे पहले, तभी हमारा मेरिट लिस्ट में नाम आता है। तो पाँच अगस्त से लेकर सात अगस्त के बीच में हमें क्या-क्या काम करना है, हमें यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना है, हमें यहाँ पर चॉइस फिलिंग करनी है, ठीक है। रजिस्ट्रेशन कैसे होगा, चॉइस फिलिंग कैसे होगी, ये समझाऊंगा मैं सारी चीज़ों को। इसके बाद में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशंस होते हैं। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशंस की जो लास्ट डेट रखी गई है वो आठ अगस्त रखी गई है, ठीक है। अब मान के चलिए आपने रजिस्ट्रेशन किया या आपने चॉइस फिलिंग की, उसमें कुछ मिस्टेक हो गई तो उसे एडिट भी कर पाएंगे आठ अगस्त तक, ठीक है। इसके बाद हमारी मेरिट लिस्ट आएगी यहाँ पर, और जो रैंक मेरिट लिस्ट आएगी नौ तारीख को, और जो फाइनल मेरिट लिस्ट यानी कि हमें कौन सा कॉलेज मिला है कौन सा कॉलेज नहीं मिला है वो हमें पता चलेगा यहाँ पर तेरह तारीख को, ठीक है। बात समझ में आ गई, मैं आपको पूरी इन्फॉर्मेशन बताऊंगा। तो यहाँ पर ये टाइम टेबल आपने समझ लिया। अब यहाँ पर हम बात करें कि बीएड के मध्य प्रदेश में सरकारी कॉलेज ऐसे कितने हैं जिनमें बीएड करवाई जाती है। तो यहाँ पर मैं लिस्ट बताऊंगा पूरी। यहाँ पर जो लिस्ट है सात जून को आई थी, ठीक है, सात जून को आई थी जब हमारा फर्स्ट राउंड स्टार्ट हुआ था। तो मध्य प्रदेश में अगर हम बात करें नौ ऐसे कॉलेज हैं जिनमें यहाँ पर बीएड करवाई जाती है, जो कि टोटल छः सौ सतहत्तर सीटें हैं, ठीक है। इसमें नौ कॉलेजों के नाम जो कि देख सकते हैं आप कौन-कौन से नौ कॉलेज हैं और उनमें कितनी सीटें थी टोटल। लेकिन अभी फर्स्ट एंड सेकंड राउंड समाप्त कर दिए गए, थर्ड राउंड चल रहा है। तो सीधी सी बात है, इतनी सीटें तो आप खाली नहीं होंगी, ठीक है। बात समझ में आ गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम देखेंगे कि हमें रजिस्ट्रेशन एंड चॉइस फिलिंग वगैरह यानी कि जो एडमिशन है वो कौन सी वेबसाइट से करना है। तो इस वेबसाइट का लिंक डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप डायरेक्टली इस वेबसाइट पर आ जाना, ठीक है। तो इस वेबसाइट का नाम है एन सी टी ई, ठीक है। इस यहाँ पर दोस्तों रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन दिखेगा।
ठीक है। रजिस्ट्रेशन आपको कहाँ से करना है, जो बीएड का ऑप्शन दिख रहा है ना, बीएड का जो फर्स्ट वाला ऑप्शन, यहाँ से आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना है, ठीक है। चलिए यहाँ से रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन का मैंने वीडियो बना दिया, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। जैसे आप रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करेंगे, इसके बाद काउंसलिंग एक्टिविटीज़ दिखाई देगी और फर्स्ट नंबर पर एक बीएड का ऑप्शन दिखाई देगा, इसके नीचे दिखाई देगा आपको राज्य शिक्षा केंद्र गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। बात समझ में आ गई। चलिए यहाँ इस लिंक पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने चॉइस फिलिंग करने का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। आप चॉइस फिलिंग कर लेना, ठीक है। अब दोस्तों आप कहोगे कि यहाँ पर बीएड के दो ऑप्शंस दिख रहे हैं, तो दोस्तों जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है ये गवर्नमेंट कॉलेज का है और जो सेकंड वाला है प्राइवेट कॉलेज का। आप सभी को पता है कि बीएड के जो प्राइवेट कॉलेज के एडमिशन सब बंद कर दिए गए हैं, यहाँ पर नया राउंड नहीं आया है। अब यहाँ पर इकतीस तारीख तक एडमिशन कंप्लीट कर दिए गए हैं, इकतीस जुलाई तक। इसके बाद कोई भी नया राउंड नहीं आया। अब केवल गवर्नमेंट कॉलेज के एडमिशन चल रहे हैं, वो भी बीएड के चल रहे हैं और किसी भी कोर्स के यहाँ पर नहीं चल रहे हैं। बात समझ में आ गई। अब आप सोचोगे कि हम प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेना था, ठीक है, यहाँ पर प्राइवेट कॉलेज के राउंड हुए थे, लेकिन हमारा क्या हुआ उसमें नाम नहीं आया। हमने रजिस्ट्रेशन करवा लिया था, हमने चॉइस फिलिंग वगैरह ये सारी चीज़ें कंप्लीट करवा ली थी, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी कंप्लीट करवा लिए थे, लेकिन हमारा नाम नहीं आया। तो ऐसे छात्रों को क्या करना है, यानी कि अगर आपने एनसीटीई की वेबसाइट से, जो मैं वेबसाइट बता रहा हूँ, अगर आपने इस वेबसाइट से पहले रजिस्ट्रेशन करवा लिया है, चाहे आपने प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए करवाया हो, चाहे अब आपने रजिस्ट्रेशन करवा ली, तो मैं बता दूं रजिस्ट्रेशन केवल एक बार ही होता है। चाहे आपने प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए रजिस्ट्रेशन करवाया हो, चाहे आपने गवर्नमेंट कॉलेज में रजिस्ट्रेशन करवाया हो एडमिशन लेने के लिए, रजिस्ट्रेशन एक बार ही होता है। गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन का भी रजिस्ट्रेशन सेम होता है, प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन का भी रजिस्ट्रेशन सेम होता है। बस चीज़ें कहाँ पर बदलती हैं, चीज़ें काउंसलिंग एक्टिविटीज़ में चॉइस फिलिंग में बदलती हैं। अगर आपको गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लेना है तो जो कि फर्स्ट वाली लिंक से चॉइस फिलिंग करना होता था, और यहाँ पर एडमिशन लेना है तो यहाँ से हमें चॉइस फिलिंग करना होता था, और सारी चीज़ें सेम रहती है। तो अगर आपने पहले एडमिशन लेने के लिए प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए रजिस्ट्रेशन करवा चुके हैं, तो अब आपको रजिस्ट्रेशन करवाने की आवश्यकता नहीं है अगर आप गवर्नमेंट बीएड कॉलेज में एडमिशन लेने का सोच रहे हैं। बात समझ में आ गई, सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी अच्छे से। तो अब आपको क्या करना है, तो बीएड के ऑप्शंस पर क्लिक करके आपको चॉइस फिलिंग कर लेनी है, यानी कि जो न्यू स्टूडेंट है उन्हें रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, चॉइस फिलिंग भी करना पड़ेगा। लेकिन ओल्ड स्टूडेंट हैं उन्हें रजिस्ट्रेशन करने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि आप रजिस्ट्रेशन इस वेबसाइट से पहले कर चुके हैं। अब बात आती है चॉइस फिलिंग की, तो चॉइस फिलिंग आपको करनी पड़ेगी। आपने भले ही चॉइस फिलिंग की है पहले, आप चीज़ों को भूल जाइए, आप केवल बीएड का इतना ध्यान रखिए। अगर आपने इस वेबसाइट से रजिस्ट्रेशन कर लिया है तो रजिस्ट्रेशन नहीं करना है, अब केवल और केवल हमें चॉइस फिलिंग करनी है, ठीक है। बात समझ में आ गई, सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी हम पहले करवा चुके हैं, तो हम हमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं करना है। अगर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं हुआ है तो ही आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करना पड़ेगा। बात समझ में आ गई, सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। कोई भी डाउट हो कमेंट करना। मिलता है अगले वीडियो में एक और जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय।